A very good morning dear aspirants, बाईजूस के Government Exams Prep Channel में आप सभी का हार दिख स्वागत है दोस्तों इस lecture में हम चर्चा करेंगे This Day in History segment की जहां हम आपके सामने प्रस्तुत करते हैं एतिहास से जुड़े कुछ ऐसे खास facts और घटनाओं को जो आपके इन सभी आने वाली Government परिक्षाओं के दृष्टी कोण से बेहद लाबदायक हैं Along with this lecture के अंत में, we will share some very important practice questions with you All of which will be based on the facts that we talk about today in this lecture तो आप अवश्य ही आज की सभी एतिहासिक facts को ध्यान से समझते हुए इन practice questions के उत्तर देने का प्रयास अवश्य कीजिए क्यूकि इनके लगातार अभ्यास से आपको इन सभी exams में बहुत help मिलेगी तो आईए friends अब शुरू करते हैं 25th में अर्थात आज के दिनांक से जुड़े हमारी सभी important रहतिहासिक facts की सबसे पहला fact आज का संबंदित है 1886 से जब revolutionary freedom fighter राश बिहारी बोस वस बोन अर्थात क्रांतिकारी स्वतंतरता से नानी राश बिहारी बोस का चर्म आज के ही दिन हुआ था क्रांतिकारी स्वतंतरता से नानी और भारती स्वतंतरता लीग के संस्थापक राश बिहारी बोस का जन 25 मई 1886 को हुआ था उनका संबंध सुबाल दहा नामक गाउं से था जोकि वेस्ट बेंगौल राज्य में स्थित है शुर्वात से ही वह रेवल्यूशनरी आइडियोलजी से बेहत प्रभावित थे वह जतिन मुखर जी उर्फ बागा जतिन के परिचय में आए और उसके पश्चात उन्होंने बेंगौल के क्रांतिकारी स्वतंतरता सेनानियों के साथ जुड़के स्वतंतरता संग्राम में भागलिया. In December 1912, he masterminded an attempt on the life of the then Viceroy of India, Lord Harding. This incident occurred on the occasion of transfer of India's capital from Calcutta to Delhi. इस incident में एक homemade bomb या explosive was thrown on the Havda carrying the Viceroy in Delhi's Chandni Chauk area. इस हाथ से को बाद में Delhi conspiracy case के नाम से इतिहास में जाना गया. इस हाथ से में Lord Harding did not die and he escaped with a few injuries. परन्तु बोस और उनके क्रांतिकारी साथियों को पकड़ने के लिए एक बड़ा हंट किया गया. लेकिन रास बिहारी बोस पकड़े नहीं गये. उनके इलावा बसंत कुमार विश्वास, अवद बिहारी और अमीर चंद सहित तीन अन्नी क्रांतिकारियों को सरकार द्वार गिरफतार किया गया और उनका ट्रायल भी हुआ. मच लेटर बोस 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 अलब इन रेवलुशनरी गदर मुव्मेंट. यह मुव्मेंट अपनी हाइट पर पहुचा था दूरिंग फिर्स वर्लड वर और गदराइट तू इंस्टिगे अम्यूटनी इन आर्मी इन इन न 15. गदर मुव्मेंट के उरिजिंस यूएस में थे and it was mainly composed of Indians abroad who were planning mutinies in the country on a large scale. बोस को आंदोलन के नेता के रूप में चुना गया था परन्तु यह विफल रहा और कई लोग इसमें गिरफतार भी हुए. रास बिहारी बोस एक बार फिर गिरफतारी से बचने में काम्याब रहे और 1915 में जापान चले गए. वहाँ 1915 में जापान पहुँचे और वहाँ पैन एशियाई समुहों के समर्थन और साहिता उन्होंने प्राप्त करी. रास बिहारी बोस was very active in Japan where he advocated the independence of India and urged the Japanese government to support Indian nationalist movement. He was hugely instrumental in raising support for Indian freedom movement abroad. He founded the Indian Independence League in 1942 during a conference in Tokyo convened by him. This league exhorted the Indian prisoners of war taken by Japanese during the Second World War की वो आगे आएं और मिलके Indian National Army को जोइन करें. उनके सभी योगदानों के कारण उनको order of the rising sun प्रदान किया गया था by the Japanese government. 21 जन्वरी 1945 को राजबिहारी बोस का जपैन की राजथानी टोकियो में ही निधन हो गया था. और अब इसके साथ आएए देखते हैं अगला फैक्ट आज़का तो ये संबंदित है 1924 अर्थात 1924 से जब एड्यूकेटर, जूरिस्ट और मैथमेटीसियन सर आशुतोष मुखरजी हाड पास्ट वे अर्थात शिक्षक, विधिवेता और गणितग्य. सर आशुतोष मुखरजी का निधन आज के ही दिन हुआ. By the year 1888, he was a lecturer in mathematics for recently established Indian Association for Cultivation of Science or IACS. Much later, he became a member of the London Mathematical Society, the Paris Mathematical Society as well as American Mathematical Society in 1900. उन्होने कालकटा Mathematical Society का गठन किया in 1908. He was one of the first people to recognize the work of Srinivasar Ramanujjan. और उन्होने एक अशुतोष कोलेज की भी स्थापना करी थी in Calcutta in 1916. Apart from that, he also laid the foundation of Jagadbandhu Institution in 1914 and Santra Gaji Kedarnath Institution in 1925. He was the President of the Inaugural Session of Indian Science Congress in 1914. इसके इलावा वह 1917 से लेके 1919 तक नियुक्त करी गई Sadler Commission के भी एक साथ दस्य थे, which was presided over by Michael Ernest Sadler, जिसका उदेश था to inquire into the state of India's education situation. उन्हें तीन बार the Asiatic Society के अध्यक्ष के रूप में भी चुना गया और 1922 में वह Indian Association for Cultivation of Science के अध्यक्ष चुने गए. अपने मृत्यों तक वह इस पत पे रहे. आशुतोष मुखरजी was appointed as a companion of the order of the star of India in June 1909, as well as इनको knighthood प्रदान किया गया था in 1911. और अब चलके देखते हैं अगला fact कौन सा है, तो ये संबंदित है 1933 से, जब Trinidadian lawyer, politician and civil servant Basudeo Pande was born, अर्था Trinidad के वकील, राजनितेग्य और सिवल सेवक Basudeo Pande का जन्म आज के ही दिन हुआ था. He is a Trinidadian lawyer, politician, trade unionist, economist and civil servant, who served as the fifth prime minister of Trinidad and Tobago from 1995 to 2001. In fact, he was the first person of Indian descent to hold the office of prime minister of Trinidad and Tobago. He served as a leader of opposition five times between 1976 and 2010. इसके इलावा वह एक founding member भी थे of the United Labour Front, the National Alliance of Reconstruction and United National Congress. In the year 2005, he was awarded प्रवसी भारतिय सम्मान by the Ministry of Overseas Indian Affairs. और यहाँ इस संधर्ब में यह जानना भी आवश्चक है कि आखिर, where is the country of Trinidad and Tobago situated? तो आप याद रखिये कि इसको officially Republic of Trinidad and Tobago बुलाया जाता है and it is the southernmost island country in the Caribbean. इसमें मुख्य दूवीप, Trinidad और Tobago और कई बहुत छोटे छोटे अर्ने दूवीप शामिल हैं. इसकी राज़्थानी है पोर्ट अफ स्पेन और अगर बात करें इसकी करें सी अर्थात मुद्रा की, तो यह है Trinidad and Tobago डॉलर. और अब इसकी साथ आएए चलके देखते हैं. अगला फैक्ट आज का यह संबंदित है 2011 अर्थात 2011 वर्ष से चब सोशल अक्टिविस्ट डॉक्टर रजनी कांत अरोले अर्थात समाजे कारे करता डॉक्टर रजनी कांत अरोले का निधन हो गया था. He was the founder-president of Maharashtra Social Forum, a popular NGO network in the state of Maharashtra. उन्होंने medical में अपना सनातक प्राप्त किया था from the famous John Hopkins University in the US. वर्ष 1970 में वह भारत वापस आगए और उसके पश्चात, he launched a comprehensive rural health project in Jamkhedh and worked among the rural poor and marginalized people for more than 39 years. His efforts to combine community development with a comprehensive approach to rural health care using the Jamkhedh model has been recognized by numerous international organizations as well. अपने सभी योगदानों के कारण इन्हें कई पुरुसकारों से समानित किया भारत सरकार के द्वारा, जैसे की he received the Padma Bhushan in 1990, apart from that he received Mother Teresa Memorial Award for Social Justice in 2005, परतु सबसे जादा याद रखने वाला और महत्वपूर्ण फैक्ट यहां है that he received the Raymond Maxese Award for Community Leadership in 1979. Raymond Maxese Award, जिसको की Asia का Nobel Prize भी कहा जाता है, was conferred to Dr. Rajnikant Arule for his contributions and his remarkable work in the field of health, अर्थात in the health sector. यहां एक आवश्चक fact यह भी याद रखियेगा दोस्तों, कि from India the first person to receive the Raymond Maxese Award was Acharya Vinoba Bhave, who received this award in 1958. और इनके भूदान आंदोलन, अर्थात the Land Gift Movement के बारे में, तो हम सभी जानते हैं. और अब आईए चल के देखते हैं कौनसे questions आज हमें solve करने हैं. तो सबसे पहला प्रश्ण है, who founded the Indian Independence League in Tokyo in 1942? अर्थात 1942 वर्ष में, टोक्यो में Indian Independence League की स्थापना किसने करी थी? Options हैं A. Bagha Jatin, B. Mohant Singh, C. Raj Bihari Bose या D. Lala Hardiyal. The second question is, which Viceroy was attacked during the Delhi Conspiracy case in 1912? अर्थात 1912 में हुए दिल्ली शडियंत्र केस के दौरान, किस Viceroy पे हमला किया गया था? Options हैं A. Lord Curzon, B. Lord Mayo, C. Lord Harding, D. Lord Minto. और अगला प्रश्ण है, who had founded the Calcutta Mathematical Society in 1908? अर्थात वर्ष 1908 में, Calcutta Mathematical Society की स्थापना किसने करी थी? Options में कुछ नाम हैं, जैसे की A. शरत चंद बोस, B. सुभाश चंद बोस, C. जानकी नात बोस, D. आशुत तोश मुखरजी. Now the fourth question is, who is the first person of Indian descent or Indian origin to hold the office of Prime Minister of Trinidad and Tobago? अर्थात, Trinidad और Tobago के प्रधानमंत्री का पद सम्हालने वाले भारती मूल के पहले व्यक्ती कौन बने? A. A. N. R. Robinson, B. George Chambers, C. Patrick Manning, D. Basudev Pandey. With this the fifth and the last question for today is, who had received the Raymond Maccessi Award for Community Leadership from India in 1979? अर्थात भारत से वर्ष 1979 में किसे समुदाइक ने तरत्व के लिए Raymond Maccessi पुरुसकार दिया गया था? आप्शुन्स है A. मेबिले एरूले, B. पीके सेथी, C. रजजनी कांथ रूले, D. चांदी प्रसाद भट और अब इन सभी interesting questions और कुछ बेहदलाब दायक facts के साथ, आज के इस session को हम यही समप करते हैं. इस आशा के साथ कि आप सभी को इससे बेहदलाब राप्त होगा. दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो प्लीज चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिये. इन सभी questions के उत्तर, आप निरंतर शेर कीजिये हमारे साथ in the comment section. With this, please stay safe, have a great day and thank you so much to all of you.